हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम कक्षा नौवीं सामाजिक विज्ञान विषय का वार्षिक परीक्षा का ब्लूप्रिंट देखेंगे, जो कि इस वर्ष 2022-23 का है, कक्षा नौवीं सामाजिक विज्ञान का ब्लूप्रिंट। और इसके साथ ही हम यह भी देखेंगे कि कक्षा नौवीं के सामाजिक विज्ञान में यदि आपको पास होना है, ठीक है, यदि आप आपके लिए सामाजिक विज्ञान यदि कठिन है और आप सामाजिक विज्ञान में कमज़ोर भी हो तो भी आप सामाजिक विज्ञान विषय में किस प्रकार आसानी से पास हो सकते हो और बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो, तो इसके बारे में भी आज हम बात करेंगे कक्षा नौवीं सामाजिक विज्ञान वार्षिक परीक्षा 2023 के बारे में। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम नौवीं सामाजिक विज्ञान का ब्लूप्रिंट देख लेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि किस तरह से आप इसमें आसानी से पास हो सकते हो। तो ब्लूप्रिंट में सबसे पहले यहाँ पर हम भूगोल विषय का देखते हैं। तो भूगोल विषय की जो पुस्तक है आपकी समकालीन भारत एक के नाम से, जो कि भूगोल विषय की पुस्तक है, और इसमें जो अध्याय एक है भारत आकार और स्थिति, इस पे कुल छः अंक आवंटित है। मतलब इस अध्याय में से छः अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें से एक नंबर का एक प्रश्न आएगा और दो नंबर का एक प्रश्न आएगा और तीन नंबर का एक प्रश्न आएगा। तो यह अध्याय महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें से एक एक नंबर का प्रश्न भी आएगा, दो नंबर का भी आएगा और तीन नंबर का भी। इसके बाद जो अगला अध्याय भारत का भौतिक स्वरूप, इस अध्याय में से चार नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और यहाँ से चार नंबर का केवल एक ही प्रश्न आएगा। इसके बाद अगला अध्याय अपवाह, इसमें से कुल तीन नंबर के प्रश्न आएंगे और तीन नंबर के केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, मतलब एक एक नंबर का ही प्रश्न पूछा जाएगा। इसमें से दो, तीन और चार नंबर का कोई प्रश्न नहीं आने वाला है। इस अध्याय में से हमें केवल एक एक नंबर के प्रश्नों की तैयारी करनी है। इसके बाद जो अगला अध्याय जलवायु, इस अध्याय में से कुल चार नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें दो दो नंबर के दो नंबर का एक प्रश्न आएगा और एक एक नंबर के दो प्रश्न आएंगे यहाँ से जलवायु वाले अध्याय में से। इसके बाद अगला अध्याय प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी, इसमें से कुल चार नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और यहाँ से दो दो नंबर के केवल दो प्रश्न आएंगे, ठीक है, दो दो नंबर के दो प्रश्न। इसके बाद अगला अध्याय जनसंख्या, और इस अध्याय में से कुल चार नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और यहाँ चार नंबर के एक एक नंबर के प्रश्न ही आएंगे, चार केवल, यहाँ से दो, तीन और चार नंबर का कोई प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो इस प्रकार यदि आपको भूगोल की तैयारी करनी है, ठीक है, भूगोल विषय की हम यहाँ से आसानी से तैयारी हम समझ सकते हैं कि हमें किस अध्याय में से कितने नंबर के प्रश्न वाले क्वेश्चन करने हैं। जैसे यहाँ पर अध्याय जो जनसंख्या वाला अध्याय है, यहाँ से हमें केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार करने हैं और अफवाह वाले अध्याय में से भी केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मतलब एक एक नंबर के प्रश्न ही तैयार कर लेंगे और एक एक नंबर के प्रश्न तैयार करना बहुत ही आसान है और इन प्रश्नों की तैयारी के लिए चैनल पर वीडियो आने वाले हैं। हर अध्याय के महत्वपूर्ण प्रश्न हम बनाएँगे, वो भी आपके ब्लूप्रिंट के अनुसार, जिससे कि आप इन अध्यायों की अच्छे से तैयारी कर लो। तो अफवाह और जनसंख्या वाले अध्याय से हमें केवल एक एक नंबर के प्रश्न तैयार करने हैं, जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं और बहुत आसानी से हम इन प्रश्नों को तैयार कर लेंगे। तो इस प्रकार सात नंबर हमारे यहाँ से आ जाएँगे। इसके बाद यहाँ पर यह जो अध्याय भारत का भौतिक स्वरूप, यहाँ से चार नंबर का एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा जाएगा। तो इस अध्याय से हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सारे जो महत्वपूर्ण है वो तैयार कर सकते हैं और इस प्रकार हमारे चार नंबर यहाँ सर, यहाँ से हमें मिल जाएँगे बहुत आसानी से। तो इतनी आसानी से हम इनको तैयार कर सकते हैं। इसके बाद जो पहला अध्याय भारत आकार और स्थिति, यह भी बहुत आसान है। यहाँ से दो नंबर का प्रश्न भी आएगा, तीन नंबर का भी और एक नंबर का प्रश्न भी आएगा। तो इसके भी सारे महत्वपूर्ण प्रश्न जल्द ही चैनल पर आने वाले हैं, जिससे कि हमारे ऑब्जेक्टिव दो नंबर और तीन नंबर सारे प्रश्नों की तैयारी हो जाएगी। तो इस प्रकार हर अध्याय के हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कर लेंगे, जिससे कि हर अध्याय की बहुत ही अच्छी तैयारी हो जाएगी और आप आसानी से बहुत ही अच्छे अंक प्राप्त कर लोगे भूगोल विषय में। इसके बाद हम देखेंगे अगला जो इसमें विषय है, आपकी जो अगली पुस्तक है भारत और समकालीन विश्व, एक जो कि इतिहास विषय है यहाँ पर, और इसमें सबसे पहला अध्याय है फ्रांसीसी क्रांति। फ्रांसीसी क्रांति में से दो नंबर का ही प्रश्न आएगा और यहाँ दो नंबर का एक प्रश्न ही पूछा जाएगा। इस अध्याय में से हमें कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार नहीं करना है। इसके बाद जो अगला अध्याय यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति, इस अध्याय में से कुल चार नंबर के प्रश्न पूछे जाएँगे। एक एक नंबर के दो प्रश्न आएँगे और दो नंबर का एक प्रश्न पूछा जाएगा। इसके बाद अगला अध्याय नाजीवाद और हिटलर का उदय, इस अध्याय में से तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाएँगे और तीन नंबर के केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही आएँगे। यहाँ से दो, तीन और चार नंबर का कोई प्रश्न हमें तैयार नहीं करना है। इसके बाद जो अगला अध्याय वन्य समाज और उपनिवेशवाद, इसमें से तीन नंबर के प्रश्न आएँगे और यहाँ पर एक नंबर का एक प्रश्न और दो नंबर का एक प्रश्न पूछा जाएगा। इसके बाद जो अगला अध्याय आधुनिक विश्व में चरवाहे, इस अध्याय से कुल तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाएँगे और यहाँ तीन नंबर का एक प्रश्न ही आएगा। यहाँ से एक एक नंबर वाला और दो नंबर का कोई प्रश्न हमें याद नहीं करना है। तो इस प्रकार हमने आसानी से समझ लिया है कि हम किस तरह से तैयारी करेंगे।
और इनकी तैयारी के वीडियो जल्द ही चैनल पर आने वाले हैं। जैसे फ्रांसीसी क्रांति वाला जो पार्ट है, इसमें से हमें एक एक नंबर का कोई प्रश्न तैयार नहीं करना है। यहाँ से केवल हम दो दो नंबर वाले प्रश्न ही तैयार करेंगे तो आसानी से हम इसको याद कर सकते हैं, क्योंकि हमें एक एक नंबर की तैयारी इस अध्याय में से नहीं करनी होगी। इसके बाद जो अगला अध्याय है, इसमें से हमें एक एक नंबर के और दो नंबर के प्रश्न तैयार करने हैं। इसके बाद जो अगला अध्याय नाजीवाद और हिटलर का उदय है, इसमें से केवल हमें एक एक नंबर के प्रश्न ही तैयार करने हैं। तो हमें यहाँ से दो तीन चार नंबर की तैयारी कोई नहीं करनी, केवल एक एक नंबर के प्रश्नों का वीडियो चैनल पर आएगा और उसमें से ही आपके वार्षिक परीक्षा में प्रश्न आसानी से आ जाएंगे। इसी प्रकार जिस प्रकार यहाँ पर अगला जो अध्याय है आधुनिक विश्व में चरवाहे, इसमें से केवल हमें चार नंबर का ही एक प्रश्न तैयार करना है, ठीक है। यहाँ से तीन नंबर का ही हमें प्रश्न तैयार करना है, ठीक है। ये तीन नंबर का प्रश्न यहाँ से आएगा और हम इसमें से हमें यहाँ से कोई ऑब्जेक्टिव वगैरह क्वेश्चन तैयार नहीं करना, केवल तीन नंबर का प्रश्न ही हमें तैयार करना और आसानी से हम इसको तैयार कर लेंगे। इसके बाद जो अगला विषय है आपका सामाजिक विज्ञान में है, वो है लोकतांत्रिक राजनीति, जो कि राजनीति विज्ञान की पुस्तक है। और इसमें जो अध्याय है प्रथम लोकतंत्र क्या और लोकतंत्र क्यों, इसमें से पाँच नंबर के प्रश्न आएंगे, एक एक नंबर के तीन प्रश्न आएंगे और एक प्रश्न दो नंबर का आने वाला है। इसके बाद अगला अध्याय संविधान निर्माण, इसमें से तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, एक प्रश्न एक नंबर का आएगा और एक प्रश्न दो नंबर का। इसके बाद अगला अध्याय है चुनावी राजनीति, इसमें से भी तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और तीन नंबर के जो प्रश्न होंगे वो एक एक नंबर के तीन प्रश्न आएंगे, ठीक है, एक एक नंबर के तीन प्रश्न। उसी प्रकार अगला अध्याय संस्थाओं का कामकाज, इसमें से कुल पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और यहाँ से एक एक नंबर का एक भी प्रश्न नहीं आएगा, एक प्रश्न दो नंबर का होगा और एक प्रश्न तीन नंबर का। इसके बाद अगला अध्याय लोकतांत्रिक अधिकार, इसमें से चार नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और चार नंबर का यह एक प्रश्न ही आएगा दीर्घ उत्तरी। तो इस अध्याय में से हमें केवल दीर्घ उत्तरी प्रश्न ही तैयार करना है। और इसी प्रकार जो चुनावी राजनीति वाला अध्याय, इसमें से केवल एक एक नंबर के प्रश्न ही तैयार करने हैं। यदि हम इस तरह से तैयारी करेंगे हर अध्याय की अलग-अलग, तो हम बहुत आसानी से इसको तैयार कर लेंगे। और इसकी तैयारी के लिए वीडियो चैनल पर आने वाले हैं, जिससे कि आपकी सामाजिक विज्ञान की संपूर्ण तैयारी हो जाएगी। यदि आप वो वीडियो नियमित रूप से देखोगे तो सामाजिक विज्ञान में आप बहुत ही अच्छे अंक ला सकते हो। इसके बाद हम देखते हैं आपका जो अगली जो पुस्तक है सामाजिक विज्ञान की वह अर्थशास्त्र है और अर्थशास्त्र में आपके इस वर्ष केवल चार अध्याय है। पालमपुर गांव की कहानी, संसाधन के रूप में लोक, निर्धनता एवं चुनौती और भारत में खाद्य सुरक्षा। तो आप जो पहला अध्याय है पालमपुर गांव की कहानी, इसमें से तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें से केवल एक एक नंबर के ही तीन प्रश्न आने वाले हैं। इसके बाद जो अगला अध्याय है संसाधन के रूप में लोग, इसमें से चार नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें दो दो नंबर के दो प्रश्न आएंगे। ठीक है, दो दो नंबर के दो प्रश्न, चार नंबर के प्रश्न ही आएंगे। इसके बाद अगला अध्याय निर्धनता एवं चुनौती, इसमें से पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। एक नंबर का एक प्रश्न और एक प्रश्न यहाँ से आएगा चार नंबर का। इसके बाद जो अगला अध्याय है भारत में खाद्य सुरक्षा, इसमें से तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे और तीन नंबर के जो प्रश्न होंगे वो एक एक नंबर के तीन प्रश्न होंगे। तो इस प्रकार हम आसानी से देख के समझ सकते हैं कि पालमपुर गांव की कहानी वाला जो अध्याय है इसमें से केवल एक एक नंबर के प्रश्न तैयार करने हैं। उसी प्रकार भारत में जो खाद्य सुरक्षा है इसमें से भी एक एक नंबर के प्रश्न ही हमें तैयार करने हैं। यहाँ से दो, तीन और चार नंबर का कोई प्रश्न तैयार नहीं करना है। इसके बाद जो अगला अध्याय है संसाधन के रूप में लोग, इसमें से हमें दो दो नंबर के ही प्रश्न तैयार करने हैं केवल। यहाँ से कोई दीर्घोत्तरी भी याद नहीं करना और एक एक नंबर का भी याद नहीं करना है। केवल निर्धनता एवं चुनौती वाला जो अध्याय इसमें से ही एक दीर्घोत्तरी प्रश्न आएगा। तो इस प्रकार से यदि हम तैयारी करेंगे और चैनल पर आने वाले वीडियो से यदि आप तैयारी कर लेते हो तो आप सामाजिक विज्ञान में बहुत ही अच्छे अंक ला सकोगे और आपकी संपूर्ण तैयारी हो जाएगी सामाजिक विज्ञान की और बाकी विषयों की भी। इसके साथ ही आपको पता भी होना चाहिए कि सामाजिक विज्ञान का जो पूरा जो कोर्स है वह कोई सा भी पाठ्य कोर्स से हटाया नहीं गया है, पाठ्यक्रम यथावत रखा गया है। ठीक है, पाठ्यक्रम यथावत है, पूरे जो पाठ है वो पूरे ही एग्जाम में आएंगे, कोई सा भी पाठ कम नहीं किया गया है सामाजिक विज्ञान में। तो इस प्रकार हमने देख लिया कि सामाजिक विज्ञान का ब्लूप्रिंट क्या है और हमें एग्जाम के लिए किस प्रकार से तैयारी करनी है। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा-9वी की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।